सिविल लाइंस थाना क्षेत्र में एक ऐसा चौंकाने वाला मामला प्रकाश में आया है, जिसमें एक महिला को पुत्री की प्राप्ति के चलते दहेज लोभी ससुरालियों ने मारपीट कर घर से बाहर निकाल दिया। पीड़िता ने पुलिस को तहरीर देकर इंसाफ की गुहार लगाई है।
प्रदेश और केंद्र सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को लेकर अभियान चला रही है, तो वहीं बेटियों की प्राप्ति पर महिलाओं का शोषण होना आम बात हो गई है। ऐसा ही एक मामला सिविल लाइंस थाना क्षेत्र के मऊ में देखने को मिला। यहां बता दें कि सिविल लाइंस थाना क्षेत्र के भोला सिंह की मिलक निवासी शबाना की शादी विगत 3 साल पूर्व मऊ निवासी मोहम्मद उमर के साथ हुई थी। शादी के बाद से ही ये दहेज लोभी ससुरालियों से परेशान करने लगे। हद तो तब हो गई जब शबाना के 2 बेटियों की प्राप्ति हुई। बेटी की प्राप्ति के बाद ये दहेज लोभी ससुरालिए आग बबूला हो गए और शबाना के परिजनों से लगातार दहेज की मांग करने लगे। इस दौरान इन दहेज लोभी ससुरालियों ने शबाना की मां को भी मारपीट कर घायल कर दिया और शबाना को भी मारपीट कर घर से निकाल दिया। शबाना ने पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को साकार करने वाली सरकार शबाना को इंसाफ दिलाती है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
ना।
शबाना, आपकी शादी कब हुई थी, कहाँ हुई थी और किसके साथ हुई थी?
सन 2015 में हुई थी मऊ में मोहम्मद उमर के साथ।
अच्छा, फिर क्या हुआ, क्यों परेशान करते हैं आप लोग आपको?
मुझसे रोज तो दहेज मांगते हैं और बुलेट गाड़ी मांगते हैं। वो कहते हैं क्या नाम है, अपनी माँ बाप से मुझे बुलेट गाड़ी दिलवा और दहेज और दिलवा। और चीज़ को भी कहते हैं, हमारी सास कहती है चीज़ को क्या हमें चीज़ तो ढंग से दी नहीं है।
अच्छा, आप क्या घटना हुई आपके साथ?
अब मेरे क्या नाम है, लड़की पहले भी हुई थी, मुझे पहले भी बहुत तंग से रखा था, ढंग से खिलाई पिलाई नहीं करी मुझे बिल्कुल भी, और खूब मारा, बेल्ट फेरी मुझ पर।
अच्छा, क्यों मारते हैं लड़की होने पर?
क्या तुझ पर लड़का नहीं है, लड़की हुई है तो लड़की के होने से बहुत चेतते हैं।
तो अब क्या करा आपको? आपकी माँ भी गई थी, माँ के साथ भी मारपीट हुई क्या?
मेरी माँ को भी खूब मारा और मुझे मेरे कमरे में बंद कर दी थी, मुझे देखने नहीं दिया।
तो इसकी शिकायत पुलिस से की आपने?
जी पुलिस से भी की थी।
पुलिस ने कोई कार्रवाई की है अभी तो?
नहीं, अभी तो नहीं करी।